कि यह विवरी सिंगल पेशेंट जिसका हर्निया का ऑपरेशन हुआ उसके दिमाग में यह सवाल आता ही है कि क्या यह हर्निया फिर से हो सकता है यह दो चीजों पर डिपेंड करेगा obviously, कितने अच्छे से हरनिया का operation हुआ है, यह obvious सी चीज है, जब भी कहीं टाके लगते हैं, जब भी कहीं एक plastic surgeon भी टाके मार सकता है कि आपका जो सकार है दिखाई ही ना दे, और एक simple सा कोई, क्या कर सकते है, ward boy या कोई medical assistant, जो वहाँ होते हैं, doctor का जो compounder वो भी टाके मार सकता है, उसमें फिर आपको यह तना मणा सकार आजाए, so it's about expertise, it's about knowledge, so हर एक surgeon, एक ही degree वाले surgeons में भी difference हो सकता है, उनके skill level का, उनके time का, उनके interest का, कि नहीं मुझे इसको और अच्छे से ठीक करना है, नहीं मैं को भटाफट करना है, नहीं मुझे 10 surgery करनी है, नहीं मुझे एक ही करनी है, अच्छे से करनी है, so it's so many factors play a role, कि आपकी surgery किते अच्छे से हुई, कितने अच्छी तरह से hernia reduce हुआ, वहाँ पर अच्छे सुचर मारे गए, but 90% of the cases, यह surgery कोई major surgery नहीं है, तो अच्छे से हो जाती है, मैश अच्छे से place किया कि नहीं किया, बिल्कुल ठीक है, surgery अच्छे से हो गई, उसके बाल most important point is post surgery care, post surgery जो पहला कुछ time होगा, हफता, दो हफता, तीन अफता, वो टाइम पर वो घाओ, अपने आप में हरनिया बन सकता है, अगर आपको फिर भी खासिया आती रही, आपने फिर भी लाटरीन में ताकत लगा लाकर constipation किया, आपने फिर भी ध्यान नहीं दिया, so it's important in your hand, कि basics को ठीक करना जरूरी है, उस concept को रख समझ लेंगे तो आपको फिर हरनिया नहीं होगा, लेकिन अगर आप basic कि नहीं ठीक है, खाओं खाओं खासी खासी या लाटरीन में स्टूल ताकत लगा लगा के इशाब में, so आपका वो incision हरनिया का भी फट सकता है, double हरनिया हो सकता है, सिर्फ एक मेश से काम नहीं होगा, it's about the whole package, right, so हरनिया फिर से होने के चांसे रहते हैं, but it's not, मतब जादा तर केसे में, हरनिया फिर से नहीं होगा, जो लोग खाल नहीं रखते, उनका जरूर फिर से हो सकता है, right,